नमस्कार। आप किसी से ईर्ष्या क्यों करते हो? बहुत से लोग मुझसे पूछते हैं कि सर, हम न चाहते हुए भी दूसरों से हमारे मन में ईर्ष्या पैदा हो जाती है, एक नफरत की भावना पैदा हो जाती है दूसरों से देखकर। आखिर हम इस ईर्ष्या को कैसे खत्म करें हमारे मन से? सामने वाले का तो कुछ होता नहीं है, हम उससे ईर्ष्या करते रहते हैं, हम अंदर ही अंदर तड़पते रहते हैं, हम अंदर ही अंदर सोचते रहते हैं और हमारे माइंड को डिस्टर्ब करते रहते हैं। जब ऐसा होता है तो हमारा मन बेचैन होता है, हमारा मन ईर्ष्या से भर जाता है। हम क्या करें, इस ईर्ष्या को कैसे खत्म करें? एक बात ध्यान रखना, अगर लोग आपसे ईर्ष्या कर रहे हैं तो करने दें। It means आप राइट वे में जा रहे हो, आप तरक्की कर रहे हो। लोग आपसे ईर्ष्या कर रहे हैं ना, तो समझ लेना कि आप बिल्कुल तरक्की कर रहे हो और आप टॉप पर जा रहे हो। क्योंकि जो इंसान तरक्की करता है ना, अधिकतर लोग उससे ईर्ष्या करते हैं। लेकिन अगर आप किसी को देखकर ईर्ष्या कर रहे हो ना, तो उस ईर्ष्या को रोकना। सबसे पहले तो आप एडमिट करिए, एक्सेप्ट करिए कि आपको उससे ईर्ष्या है। सर आप कहोगे, सर आप तो कह रहे हो कि मैं ईर्ष्या कैसे दूर करें, कैसे ख़त्म करें, वो बताऊंगा। आप तो कह रहे हो कि एक्सेप्ट करें कि हाँ मैं उससे ईर्ष्या कर रहा हूँ। बिल्कुल आप एक्सपेक्ट करें कि मैं उससे ईर्ष्या करता हूँ। उसके बाद आप देखिए कि सामने वाले व्यक्ति के किस कारण से आप उससे ईर्ष्या कर रहे हो, किस कारण से, क्या उसमें ऐसी चीजें हैं जिससे आपके, आपके मन में ईर्ष्या पैदा हो रही है। नंबर वन तो यही कारण हो सकता है कि वह इंसान आपसे ज़्यादा बढ़कर हो, वह आपसे ज़्यादा पैसे वाले हो, उसका स्टेटस आपसे अच्छा हो। अधिकतर लोग तो इसी कारण से ईर्ष्या कर रहे हैं। या वो आपसे अच्छी आदतें रखता हो। ध्यान रखना, सामने वाले इंसान की अच्छाइयाँ आप अपनाना शुरू कर देना। अगर सामने वाले की अच्छाइयाँ आपने अपनाना शुरू कर दी ना, तो धीरे धीरे आपके मन में उनके प्रति नजरिया बदल जाएगा। आप उनकी दूसरी चीजें क्यों देखते हो? आप उनकी अच्छाइयां देखो कि वह व्यक्ति किस कारण आज उस स्टेज पर पहुंचा है और क्यों पहुंचा और उसके पीछे क्या कारण है। उसने जो मेहनत की वो मेहनत आप करो, उसकी अच्छाइयां अपनाना शुरू कर दो।
सेकंड, सामने वाला व्यक्ति चाहे कितना भी बड़ा हो, आप तुलना करना बंद कर दो। जब तक आप सामने वाले व्यक्ति से तुलना करते रहोगे ना, कंपैरिजन करते रहोगे ना, तो आपके मन में ईर्ष्या की भावना पैदी पैदा होती रहेगी और आप माने माने कुंठित एक डिप्रेशन की भावना आपके मन में आती रहेगी। तो सामने वाले व्यक्ति से आप तुलना करना बंद कर दो। आप सोचो कि मैं हूं जो मैं हूं, मेरी तुलना किसी से नहीं हो सकती। थर्ड, मन में प्रतिस्पर्धा की भावना रखो, कंपटीशन की भावना रखो। अगर आपके सामने वाला व्यक्ति वो एक अच्छी जॉब कर रहा है, अच्छा स्टेटस मेंटेन कर रहा है, आपसे अच्छे एटिकेट्स रखता है, तो आप उसे ईर्ष्या की भावना मत रखो, आप उसे जलन की भावना मत रखो, आप उसे रखो तो कंपटीशन की भावना रखो, प्रतिस्पर्धा की भावना रखो कि मुझे उससे आगे निकलना है, मुझे उससे उससे आगे निकलकर टॉप पर पहुंचना है। लेकिन ईर्ष्या की भावना रखकर नहीं, कंपटीशन की भावना रखकर, एक प्रतिस्पर्धा की भावना रखकर मुझे आगे बढ़ना है और मुझे टॉप पर पहुंचना है। अगर आप मन में कंपटीशन की भावना लाओगे ना, तो ध्यान रखना आपके मन में ईर्ष्या की भावना बाहर निकल जाएगी। इसीलिए मन में कभी भी ईर्ष्या की भावना ना लाए। फोर्थ, अपना नजरिया बदले। सामने वाले व्यक्ति के मन में आप देखते हो यार वो मेरे से बढ़कर और मेरे से ये है, तो उसे आप अपना नजरिया बदले। ईर्ष्या की भावना बदल कर मन में एक अच्छी भावना लाए कि नहीं यार, उस व्यक्ति ने अपनी मेहनत से सब कुछ पाया है और आज वो मेहनत के दम पर वहाँ पहुँचा है। तो आप भी ये नजरिया रखें कि मैं भी मेहनत करूँगा और मैं भी टॉप पर पहुँचूंगा, लेकिन मन में ईर्ष्या की भावना ना रखें। अपना नजरिया बदल दे, अपना नजरिया मेहनत करने का रखे और आप रखो, ये सोचो कि मैं भी मेहनत करके और उस लेवल पर पहुंचूंगा। अगर आप ये भावनाएं मन में रखोगे ना, तो मेरा दावा है आपसे, आपके मन में सामने वाले के प्रति जो भी ईर्ष्या है ना, वो ईर्ष्या खत्म हो जाएगी और आपके मन में भी एक उत्साह का संचार होगा कि यार मुझे भी कुछ करना है, और आप भी कुछ करने के लिए जी जान से जुट जाओगे।